कि अब देख़ एक साम्पल नमबर 21 क्या है इसमें एकस्स 11.3 में कि शो देट दो लाइन की एक्वेशन दरिके कार्टिजिन एक्वेशन आर को अब बताओ दो लाइन की बीच में अगर सोटे डिस्टेंस जीरो आ जाए तो दोनों लाइन को अप्लेनर होगी नहीं हो कि टोट एंवन वेक्टर क्रोस एंब टू एक्टर आजाए और इसकी वेलू जीरो आजाए तो वह भी को प्लेनर होगे नहीं होगे बताओ प्लेन में पढ़ाता है अब तो दो अब देखो दो लाइन की एक्वेशन दरिकी कार्टिजिन में तो उसको पहले इस ट्रेंट फॉ करते है इसको given क्या हमें का x-3 upon me x plus 3 upon me minus 3 is equal to y minus 1 upon me 1 is equal to z minus 5 upon me 5 यह है second देखो के x plus 1 upon me minus 1 is equal to y minus 2 upon me 2 is equal to z minus 5 upon me 5 it implies strength formula x minus minus 3 upon me minus 3 is equal to y minus 1 upon me 1 z minus 5 upon me 5 and x minus minus 1 upon me minus 1 is equal to y minus 2 upon me 2 is equal to z minus 5 upon me 5 x minus x1 upon me a is equal to y minus y1 upon me b is equal to z minus z1 upon me c ठीक है on comparing we get देखो पहले वाले के fixed points ठीक है कौन कौन से है माइनिस 3 1 माइनिस का 5 इसलिए ये ये वेक्टर कितना होगा इसमें माइनिस का 3 i cap प्लस का z cap माइनिस का 5 k cap ठीक है एंड डिरेक्शन रेश्यो क्या है हाँ प्लस का 5 सभी है ठीक है प्लस का 5 k cap सभी है डिरेक्शन रेश्यो जोफ पैनलल वेक्टर अर अर माइनिस 3 1 5 इसलिए इसलिए ये टू वेक्टर कितना जाए का माइनिस का 3 i cap प्लस का z cap प्लस का 5 k cap अब देखो ए वेक्टर ए वन और एम वन डोनों सेम है ठीक है कि एंड सेकंड वाले के लिए देख लिए हम सेकंड एंड के लिए इसलिए ये टू वेक्टर कितना जाएगा माइनिस का i cap प्लस का 2 z cap प्लस का 5 k cap एंड डिरेक्शन डिश्यो ओफ प्लस का प्लस का 2 z cap प्लस का 5 k cap ठीक है अब हो में क्या देखना सबसे पहले a2 मानिस a1 ठीक है अब ना एटू वेक्टर माइनिस में a1 वेक्टर जाखेंगें कितना एक अब एटू वेक्टर कितना अपना ये रहा मैनिस का आई-cap प्लस का 2 z cap प्लस का 5 k cap मैनिस का ये 1 वेक्टर मानिस का 3 i cap ठीक है फिर प्लस का जे-cap प्लस का 5 k cap ये तो इस एक्टर मानिस में a1 वेक्टर कितना आगे देखो माइनस का 1 माइनस माइनस का 3 I cap प्लस में 2 माइनस 1 Z cap प्लस का 5 माइनस 5 K cap तो इस इंपलाइस A2 vector माइनस में A1 vector is equal to 3 में 7 जाएगा तो 2 I cap प्लस में Z cap प्लस में 0 K cap जातक सही है अपना नाओ M1 vector cross M2 vector हमें find करना है I cap Z cap K cap M1 vector माइनस 3 1 5 माइनस 3 1 5 माइनस 1 2 5 माइनस 1 2 5 by by expanding through R1 ठीक है तो M1 vector cross M2 vector I cap I cap I cap 1 5 2 5 माइनस में Z cap माइनस 3 5 माइनस 1 5 प्लस का K cap माइनस 3 1 माइनस 1 2 it implies M1 vector M2 vector तो माइनस का 1 तो 5 माइनस 10 माइनस का Z कैप माइनस का 15 माइनस का 5 प्लस का K cap माइनस का 6 माइनस माइनस का 1 it implies M1 vector cross M2 vector तो माइनस का 5 I cap ठीक है प्लस का 10 Z cap और माइनस का 5 K cap तो यहां तक सभी में रहे हैं बता अबको देखना है एक दो इस ते पोर है now A2 vector माइनस में A1 vector dot M1 vector cross M2 vector और यह फाइन करना हमाई लिए बहुत इसी है dot तो ठीक है A2 minus A1 2 I cap plus में Z cap plus में 0 K cap माइनस का 5 I cap plus का 10 J cap माइनस का 5 K cap it implies A2 vector में A1 vector dot M1 vector cross M2 vector is equal to minus का 10 plus का 10 plus का 0 ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तो hence given lines are cop linear ठीक है तो तो एक्जाम्पल नमबर 21 भी सुन में आगे आपको